Hello guys, welcome back to my channel Trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट हमारा टाटा स्टील। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये इस पॉइंट से इसने रैली दी है और फिर इसी रेंज में फंस गया ये। तो यहाँ पे देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन जा रही है, आप थर्टी मिनट में या फिफ्टीन मिनट में आपको क्लियर दिखेगी। ये देखिए, तो हमें सिर्फ इसमें बाइंग की पोजीशन बनानी है। अगर ये फ्लैट ओपनिंग करके इस पॉइंट के आसपास या फिर यहाँ कहीं भी खुल जाएगा और इस पॉइंट के ऊपर निकल के यहाँ पे कोई भी फाइव या फिफ्टीन मिनट की अगर कैंडल अगर क्लोजिंग कर देगा तो हम एक उस पर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे जो कि सिर्फ पचास पैसे दूर है यहाँ से। ओके, और जब हम इस पर पोजीशन बनाएंगे, अगर ये हमें सेटअप मिलता है उसमें, तो यही हमारा उस केस में असल बनेगा सिर्फ पचास पैसे का। और अगर ये हिट हो जाता है तो हम इसको क्लोज़ कर देंगे, क्योंकि हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि ये जितना भी टारगेट है इसमें ये हमें ऊपर की तरफ मिल जाए वन रेशियो टू। तो अगर वो नहीं बनेगा, नीचे की तरफ ही आके हिट कर देगा, तो हम इस सेटअप को इग्नोर कर देंगे। और अगर ये इस पॉइंट के नीचे गैप डाउन खुल जाता है तब भी हम इसको इग्नोर कर सकते हैं और इसमें कोई ट्रेडिंग नहीं करेंगे। नेक्स्ट हमारा BPCL. तो BPCL में आप डेली टाइम फ्रेम में एक चीज़ देख सकते हैं। ये देखिए, इसने क्या किया है, इस पॉइंट से रैली दी थी, इस पॉइंट से यहाँ से एक बाइंग का मोमेंटम दिखाया, फिर पूरा ये जो बाइंग का मोमेंटम था ये फेड हो चुका है और नीचे की तरफ ही आ गया है। और आज भी इसने निगेटिव निगेटिविटी दिखाई है लास्ट के आवर्स में भी। तो हमें सिर्फ सेलिंग की पोजीशन बनानी है, क्योंकि अगर ये यहाँ कहीं भी खुलेगा तो इसमें ये जो सेल, सेलर्स हैं यहाँ से जिन्होंने ट्राई किया है सेलिंग करने के लिए, वो इसको ऊपर की तरफ नहीं जाने देंगे। तो हम इस, इसमें सेलिंग कंटिन्यूएशन में ट्रेड बनाएंगे, क्योंकि ये इस लेवल को कई बार टेस्ट कर चुका है, आज भी इसने टेस्ट किया है, तो ये नीचे की तरफ इसको ब्रेक कर सकता है। तो हमें क्या करना है, सिर्फ थ्री ट्वेंटी सेवन का वेट करना है। Three twenty seven point five के नीचे भी आप इसमें पोजीशन बना सकते हो। और ये जो क्लोजिंग प्राइस है तीन रुपये का हमारा उसमें एसएल रहेगा, आप इसका भी लगा सकते हो उसमें। और वन रेशियो टू हमारा इसमें टारगेट रहेगा मिनिमम, और आप उसको वन रेशियो थ्री तक भी ले लेके जा सकते हो अगर आप ट्रेल करना जानते हो तो। नहीं तो आप क्या करोगे, जैसे मैं आपको इसमें दिखाता हूँ डेली कैंडल में, ये वाला जो टारगेट है ये हमारा उसमें मैक्सिमम टारगेट रहेगा। ओके, और उसके बाद फर्दर ये वाला। और नेक्स्ट है हमारा M&M. तो M&M में भी देखेंगे तो ये ऑल टाइम हाई के आसपास है। यहाँ पे इसने कई बार ऊपर जाने की कोशिश करी थी, बट यहाँ नीचे की तरफ आ गया सेलिंग का मोमेंटम दिखा के। बट आप यहाँ पे एक चीज़ गौर करोगे कि यहाँ पे जो बाइंग का मोमेंटम आ रहा है बहुत ही ज़्यादा शार्प है। यहाँ पे आप सेलिंग का मोमेंटम देख सकते हो कि दो दिन में इसने एक बाइंग के मोमेंटम से उसको कैप्चर कर दिया। यहाँ पे दो दिन में जितनी सेलिंग हुई थी उसको एक दिन में इसने कवर कर लिया और यहाँ पे इसने पॉज लिया। तो हमें सिर्फ इसमें बाइंग की पोजीशन बनानी है और किस लेवल पे बनाएंगे वो मैं आपको स्मॉलर टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देखेंगे इसने क्या किया है, तो आप यहाँ पे देखेंगे इसने क्या किया है, इस लेवल के नीचे क्लोजिंग कर दी है, बट हमें सिर्फ वेट करना है कि ये इस स्विंग को ब्रेक कर दे, जो कि इससे सिर्फ सेवन रुपीज़ हायर लेवल पे है, जो कि इसका क्लोजिंग प्राइस है वहाँ से। तो हमें सिर्फ वेट करना है कि ये फ्लैट ओपनिंग करके या गैप गैप अप इस पॉइंट के आसपास ही खुल जाए। गैप डाउन की केसेस में तो हम इसको इग्नोर कर देंगे सिंपल, उसमें तो हमें ट्रेड ही नहीं करनी चाहिए, ऊपर आए या कहीं भी जाए। बट अगर फ्लैट ओपनिंग और गैप अप ओपनिंग में इस पॉइंट को ब्रेक करता है, जो कि है twelve sixty nine point five का, तो इसके ब्रेक होते ही हम इसमें पोजीशन बना लेंगे। कैंडल क्लोजिंग का भी वेट नहीं करना, और सिर्फ हमारा सेवन रुपीज़ का उसमें एसएल बनेगा और वन रेशो टू हमारा उसमें टारगेट रख सकते हो आप। तो फर्स्ट टारगेट हमारा ये आएगा ट्वेल्व नाइन्टी थ्री, और आप डेली टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको एक और टारगेट मिलता है इसमें, जस्ट अ सेकंड, जो कि आपका ये वाला आता है ट्वेल्व नाइन्टी सेवन का, ऑल टाइम हाई है इसका। ओके, और नेक्स्ट है हमारा इसमें HCl Tech. तो HCl Tech में आप देखोगे तो तीन दिन से एक ही रेंज में फंसा हुआ है। आवरली कैंडल में आपको क्लियरली दिखेगा यहाँ पे ये फंसा हुआ है इसी रेंज में। तो हमें इसमें सेलिंग की पोजीशन बनानी है, बाइंग की कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे, बट हमें सेलिंग की भी पोजीशन यहाँ पे ओपनिंग पे ही नहीं बनानी है। अगर ये फ्लैट ओपनिंग करके या गैप डाउन इस पॉइंट के को ब्रेक करता है, जो कि हमारा आता है nine hundred forty one point five, okay, तो इस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो हम एक इसमें सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं, और क्लोजिंग प्राइस का हमारा फाइव पॉइंट का उसमें एसएल बनेगा और वन रेशो टू उसमें हम बुक कर सकते हैं। और आप अगर वन रेशो टू से ज़्यादा इसमें टारगेट प्लानिंग कर रहे हो तो आपको मैं दिखा देता हूँ, जो फर्स्ट टारगेट आएगा हमारा उसमें मैक्सिमम टारगेट बता रहा हूँ मैं, वन रेशो टू तो आपको मिल जाएगा। तो ये आता है फर्स्ट टारगेट, और उसके बाद आता है हमारा ये जो ग्रीन कैंडल का जो हाई है ये वाला टारगेट आएगा उसमें। और इसके बाद तो आपको वन रेशो टू मिल जाएगा, उस पर आप बुक भी कर सकते हो, अदरवाइज उसको ट्रेल करते हुए लेके जा सकते हो जहाँ तक वो जाएगा नीचे की तरफ। और नेक्स्ट हमारा JublFood. तो JublFood में आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, इसमें सेलिंग का मोमेंटम आया और बाइंग हुई, फिर इसने पॉज लिया, फिर आज भी इसने ऊपर जाने की कोशिश करी थी बट सस्टेन नहीं हुआ, फिर नीचे की तरफ आ गया। तो हमें इसमें बाइंग की पोजीशन बनानी है क्योंकि ये इन्वर्टेड हैमर बनाई है इसने, और किस तरीके से बनानी है वो मैं आपको स्मॉल टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये हमारा जो बनेगा ये फर्स्ट टारगेट बनेगा इसमें सिक्स सिक्स हंड्रेड थ्री का, और इस लेवल को इसने कई बार टेस्ट कर चुका है। मैंने ये जो बॉडी से बॉडी को मिलाया है, तो हमें सिर्फ वेट करना है। इसने जो ब्रेकडाउन दे के इसको क्लोजिंग करी है, तो ये फेक कैसे माना जाएगा अगर ये इस पॉइंट के आसपास कहीं पे भी खुल जाता है या फिर डायरेक्टली गैप गैप अप खुल जाता है इस पॉइंट के ऊपर, तो हमें सिर्फ तभी पोजीशन बनानी है। अगर ये फ्लैट ओपनिंग करके नीचे की तरफ निकलना चालू कर देगा या फिर गैप डाउन खुल जाएगा तो हमें इसको इग्नोर करना है। और हमें पता कैसे चलेगा कि ये यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, तो पता ऐसे चलेगा जब ये इस पॉइंट के आसपास रहेगा तो आपको सिर्फ 10 मिनट वेट करना है, 10 या 5 मिनट, ओके। उसमें आपको दिख जाएगा कि इसी पॉइंट के आसपास होवर कर रहा है, नीचे की तरफ आना होगा तो शार्पली आ जाएगा ये, बट अगर इसी पॉइंट के आसपास रहेगा तो हमें एक उसमें सेलिंग सॉरी बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं क्लोजिंग प्राइस का ऐसे लगा के। अगर वो हिट कर देता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज हम इसको इस टारगेट तक के लिए अचीव करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Trading Lens को ऐसी और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.